देखिए हालात बिगड़े हुए हैं, तस्वीरें दिखाते हैं वीरेंद्र, तस्वीरें दिखाइए। ये हीरो की एक एजेंसी थी, पूरी एजेंसी में आग लगाई गई। ज़रा नज़दीक आके दिखाइए, जितनी बाइक्स अंदर खड़ी थी सारी बाइक्स धू धू करके जल चुकी हैं। यहाँ जो बगल में सर्विस स्टेशन का हिस्सा था, यहाँ भी जितनी बाइक्स खड़ी थी, इस एजेंसी के अंदर भी सारी बाइक्स जल चुकी हैं। और जो भीड़ थी उसने चुन चुन कर एक एक दुकान में जिस तरह से आगजनी की है, उसके बाद प्रशासन के लोग यहाँ पहुँचे। तितर बितर करने के लिए भीड़ को आंसू गैस के गोले चलाए गए, खेतों में खदेड़ा गया। जो भी आया, जो भी पुलिस के सामने आया, उसको पुलिस ने लाठी मार के भगाने की कोशिश की, क्योंकि इस पूरे इलाके में अघोषित कर्फ्यू है, कोई घोषित कर्फ्यू नहीं। लेकिन लोग जो हैं वो चूँकि हिंसक हो गए थे, ऐसे में प्रशासन की तमाम गाड़ी, ये देखिए एक कैसे जो है शोरूम के ऊपर फॉल सीलिंग का हिस्सा है वो जल के धू धू करके धीरे धीरे जल रहा है। ज़रा बगल में हॉस्पिटल दिखाते हैं, लखनऊ सेवा हॉस्पिटल है, इसका ये काउंटर था, छोटा सा हॉस्पिटल, ये हॉस्पिटल का काउंटर है। अगर इसके अंदर ये कुर्सियाँ देखिए, इस पूरे हॉस्पिटल के अंदर किस तरह से तोड़फोड़ और आगजनी की गई है। ये बगल में दवा की दुकान, और यहाँ से जब हम आगे बढ़ेंगे इस पूरे महाराजगंज तहसील में कुर्सियाँ निकाल करके सड़कों पर यहाँ आगजनी की गई। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आपको दिखाते हैं प्रशासन किस तरह से लोगों को खेतों में धकेल रहा है। खेतों में खदेड़ने के लिए टीयर गैस चलाई जा रही है और यहाँ एसपी, डीएम से लेकर कमिश्नर और तमाम जो बड़े अधिकारी हैं वो सब मौके पर हैं। पुलिस की प्रायोरिटी ये थी कि जो भीड़ है उस भीड़ को सबसे पहले छांट दिया जाए और इसीलिए यहाँ पर एक एक करके जो पुलिसकर्मी हैं उन्होंने लोगों को हटाया है। पचास से ज़्यादा प्रशासन की गाड़ियाँ यहाँ मौके पर। और यहाँ आपको दिखाऊं, खेतों में कुछ मूवमेंट आपको दिखेगा। खेतों में ये सब वो लड़के हैं जो यहाँ से भागे हैं और यहाँ अभी भी खेतों में सामने की तरफ दिखाई दे रहे हैं। थोड़ी देर पहले यहाँ पर जब टीयर गैस छोड़ा गया था तब ये सारे लोग इन सड़कों पे थे। वो पेड़ के नीचे देखिए कुछ लोग वहाँ खड़े हैं। इस तरीके से तितर बितर अभी पुलिस ने टीयर गैस चला करके किया है। लेकिन अगर इस पूरे टाउन का हाल दिखाना हो तो मैं एक बार फिर से आपको तहसील की तरफ लेकर चलता हूँ, क्योंकि भीड़ जो है उसको तितर बितर करना पुलिस की प्रायोरिटी थी। वो यहाँ पर थे। पीएसी की चार टुकड़ियाँ लगाई गई हैं, एसपी डीएम से लेकर तमाम बड़े अधिकारी यहाँ मौजूद हैं और उस बीच में जो दंगाई हैं वो दंगा करते जा रहे हैं। ये देखिए, ये है वो आ, सर्विस स्टेशन और शोरूम जो हीरो का है उसको जलाया गया। अब हम आगे बढ़ रहे हैं यहाँ से। इस पूरे तहसील में जिस इलाके में कल दंगा हुआ था वो यहाँ से लगभग आधे किलोमीटर दूर है और यहाँ से पूरा इलाका, पूरा का पूरा इलाका जिस तरह से तोड़फोड़ की गई है उसके निशान अभी भी ये जो बाइक्स जली जा रही हैं और एक के बाद एक धमाके की आवाज़ हमें आई जा रही है। लगभग आधे घंटे से ये जो शोरूम है वो जल रहा है। यहाँ आप देखिए जो घर हैं, सभी घरों में अंदर से घर बंद करके लोग घरों के अंदर छुपे हुए हैं, क्योंकि जो भीड़ है वो इस समय इतनी उपद्रवी हो गई है कि जो किसी को कुछ नहीं समझ रही, जो आ रहा है उसको मार रहे हैं, मीडिया को निशाना बना रहे हैं। आगे ये देखिए महाराजगंज में राम राम ये पोस्टर लगे थे और यहाँ से दुर्गा प्रतिमाएं विसर्जन के लिए यहाँ से लगभग तीन किलोमीटर दूर आगे बढ़ रही थी। और इस बीच में जब झंडा लगाने को लेकर के और डीजे बजाने को लेकर के विवाद शुरू हुआ, तब उस विवाद में यहाँ पर हिंसा हुई।
हिंसा में एक व्यक्ति की मौत हुई गोली लगने से और इस हिंसा ने इतना बड़ा रूप ले लिया। ये टीन शेड तोड़े हुए हैं, नीचे भी देखिए छोटी सी आग है, लगाने की कोशिश थी लेकिन तभी पुलिस ने यहाँ से लोगों को भगा दिया। और जब हम पीछे की तरफ जाएंगे तो आप देखिए Durga puja महोत्सव के आए हुए श्रद्धालुओं को स्वागत के लिए एक तोरण द्वार बनाया गया था और इसी के बाद जो झंडे दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं झंडों के पास जब प्रतिमाएं पहुंच रही थी तभी विवाद शुरू हुआ और उस विवाद ने ऐसा रूप लिया कि आज यहाँ तमाम जो बड़े अधिकारी हैं ज़िले के वो सब मौजूद हैं और जो लोग हैं उन लोगों को भगाने की कोशिश हो रही है। लोग यहाँ से खेतों में जाकर के इस वक्त छुपे हुए हैं। बड़ी भीड़ थी, करीब एक हज़ार से ज़्यादा लड़के जो हथियार लिए हुए थे वो यहाँ मौजूद थे। देखिए, कल जब डेड बॉडी पहुंची मेडिकल कॉलेज, वहां पे पता चला कि राम गोपाल मिश्रा की मौत हो चुकी है। उसके बाद ये लोग गुस्साए हुए थे। किस तरह से पथराव हुआ ये देखिए, इतने बड़े बड़े, आधे से ज़्यादा बड़े बड़े ईंटें पुलिस पर फेंके गए, मीडिया पर फेंके गए। और आज सुबह जब डेड बॉडी यहाँ गांव में पहुंची तो लोगों ने गुस्सा दिखाते हुए पहले विरोध प्रदर्शन करने के लिए सड़कों पर वो इकट्ठे हुए। अब यहाँ से फिर से आगे चलेंगे, आपको दिखाएंगे किस तरह से इस पूरे टाउन को ख़त्म करने की कोशिश हुई। टीन शेड्स तोड़े गए, दुकानों में आगजनी करने की कोशिश हुई, गाड़ियाँ चलाई गई, लोगों को मारा पीटा गया, मीडिया को निशाना बनाया गया। ये मेरे पीछे एक ऑल्टो गाड़ी, ये इसको तोड़ा। यहाँ से जब हम आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ेंगे तो आप देखिए ये जो सलून की दुकान थी इसमें तोड़फोड़ हुई थी। इसके बाद ये जो दो गाड़ियाँ थी, ये पूरे टाउन में कुछ इसी तरह का नज़ारा है। बहुत बड़ा इलाका नहीं है, बहुत छोटा सा इलाका है और इस इलाके में किस तरह से लोगों को निशाना बनाया गया है। पुलिस वाले भी तमाम चोटिल हुए हैं। तो ये बगल में एक ऑटो यहाँ राइट साइड में दिखाई, ये इस तरह से पूरे टाउन में इस वक्त एक अघोषित कर्फ्यू। और सामने तस्वीर देखिए, एक भी इंसान यहाँ नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि लोग या तो घरों में हैं और या फिर दंगाइयों की भीड़ में। दो ही तरह के लोग हैं, या तो जंगा दंगा करने वाले या घर के अंदर कैद। सड़कों पर एक भी व्यक्ति नहीं। और यही जगह है जहाँ पर कल दंगा हुआ था और इसीलिए यहाँ जो तोड़फोड़, ये थोड़ा सा यहाँ रिहाइश ज़्यादा है, ये बाज़ार जैसा इलाका है। और यहाँ देखिए मोबाइल की दुकान, पहले तोड़फोड़ हुई थी, अब हम देख रहे हैं इसमें आग भी लग गई। थोड़ी देर पहले जब हम यहाँ आए थे इस दुकान में तोड़फोड़ हुई थी और दोबारा जब भीड़ दौड़ करके आगे आई तो इस पूरी दुकान को आग लगा करके खत्म ख़त्म कर दिया। पीएसी, पुलिस, पुलिस के तमाम बड़े अधिकारी वो सब मौके पर। और इस पूरे टाउन में आप देखिए कि लोग नहीं हैं। फिर से चलते हैं आगे, दिखाइए ये मोबाइल की दुकान थी और इसमें कुछ स्टेशनरी वगैरह का भी शायद सामान रखा हुआ था जो दिखाई दे रहा है, वो सब जल के ख़त्म। ये कुर्सियाँ ये टूटी हुई हैं, ये घर, इसका दरवाज़ा तोड़ करके जो भीड़ है वो इस घर के अंदर घुस गई थी।
आगे यहाँ पर जब हम बढ़ रहे हैं तो देखिए यहाँ से लगभग एक किलोमीटर दूर भीड़ है और कैसे टाउन में जगह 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 धुआं दिखाई दे रहा है। ये निशानी है उस हिंसा की जो यहाँ के लोगों ने की है। झगड़ा शुरू हुआ दुर्गा प्रतिमा विसर्जन के दौरान, जब झंडा लगाने को लेकर के एक पक्ष ने आपत्ति की, दूसरे पक्ष ने अपना विरोध जताया, तू तू मैं मैं शुरू हुई और इस बीच में गाने को लेकर भी विवाद हुआ। डीजे के गाने की आवाज़ को कम करने और ना कम करने को लेकर के दोनों पक्ष भिड़ गए और हालात ये हुए कि फायरिंग हुई। देखिए, पथराव नहीं, लाठीचार्ज के जब चपेट में आए, वो भी दंगाइयों के लाठीचार्ज। दरअसल जब ये शोरूम इस शोरूम में आग लगाई जा रही थी <coughs> तो मीडिया कर्मी अपनी तस्वीरें बना रहे थे। इस बीच में भीड़ में किसी ने चिल्लाया कि ये मीडिया के लोग जब तस्वीरें बनाएंगे तो इसमें पुलिस इनका वीडियो देख के हमें अरेस्ट करेगी, इसलिए इनको मारो। और उसके बाद दौड़ा दौड़ा कर लाठियां मारी गई, कैमरा तोड़ने की कोशिश हुई। हमने किसी तरह से वहाँ से भाग करके अपने आप को बचाने की कोशिश की, लेकिन लोग हिंसक थे और हालात थे कि इस शोरूम को आग लगा दिया गया। हम ठीक इस जगह पर थे, यहाँ पर खड़े थे और यहाँ से हमें दौड़ाया गया। और यहाँ से इस वक्त ज़रा तस्वीरें देखिए, ये भीड़, ये खेत के उस पार जो दूर लोग दिखाई दे रहे हैं, ये वही युवक हैं जिनको अभी यहाँ सड़कों से भगाया गया और अब ये भाग करके खेतों से थोड़ा थोड़ा दूर तितर बितर हो चुके हैं। तो जो पुलिस की स्ट्रेटजी थी, स्ट्रेटजी थी कि सबसे पहले इन लोगों को हटाया जाए, एक इकट्ठा होने से हटाया जाए, तो उसको दाएं बाएं भीड़ को जो तितर बितर किया है उसका फ़ायदा ये हुआ कि अभी फ़िलहाल यहाँ पर इस सड़क पर दंगाई नहीं दिख रहे हैं। लेकिन फिर भी जो दंगाई हैं वो साइड में जा कर के आगजनी कर रहे हैं और मुझे पीछे की तरफ धुआं दिखाई दे रहा है, क्योंकि वहाँ अब तक कोई आगजनी, जो रिहायशी इलाका था बाज़ार से अलग, वहाँ पर कुछ भी आगजनी नहीं थी। लेकिन इस वक्त मुझे वहाँ से धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा है, बिल्कुल सामने, लगभग हमारे यहाँ से सात सौ मीटर के आसपास की दूरी होगी। जो टीन शेड है, संभवतः कोई पोल्ट्री फार्म है, वहाँ पर आगजनी की गई है। उधर ले चलते हैं जहाँ पुलिस फोर्सेज हैं। ये देखिए, इस तरफ कुछ जवानों, कुछ लड़कों को भगाया गया, कुछ लड़के अभी भी उस तरफ सड़कों पर दिखाई दे रहे हैं जिनको पुलिस ने भगाया है। पीएसी की गाड़ियाँ, पुलिस की गाड़ियाँ यहाँ मौके पर हैं और इन्हीं खेत, खेतों से भागते हुए जो भीड़ थी वो अपने आप को तो बचा ले गई, कुछ लोगों को पुलिस ने हिरासत में लिया है। पुलिस आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रही है कि कौन लोग थे, लेकिन जो भीड़ थी उस भीड़ ने दुकानों को चुन चुन कर आग लगाई, तोड़फोड़ की, मीडिया कर्मियों को मारा और साथ ही हाथों में जिस तरह से जिसके हाथ में जो आया, ये जो बांस आपको रोड के किनारे जो बाड़ लगे हुए दिखाई दे रहे हैं, इसमें से लाठी डंडे निकाले गए। जो दुकानों के बाहर स्टील की रॉड रॉड लगी हुई थी, उन रॉड्स को निकाला भीड़ ने। और अब हम आगे चल रहे हैं जहां फिर से आगजनी की तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, क्योंकि पुलिस ने लोगों को भगा करके आगे की तरफ किया। अब हम आगे चल रहे हैं उस जगह जहाँ पर पुलिस है और यहाँ भले ही पुलिस ने पीछे कर दिया हो, लेकिन जो हिंसा की तस्वीर है उसका दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है, क्योंकि पहले जो विवादित जगह थी, जिस जगह कल हिंसा हुई थी, उस जगह तक विवाद सीमित था और वो बढ़ते बढ़ते इस पूरे इलाके में और आगे बढ़ गया। अब तक जिस जगह हम थे इसके इधर कुछ भी नहीं था, जो भी था उस बोर्ड के आगे था, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा रिहाइश नहीं है। लेकिन अब हम देख रहे हैं सामने भी धुआं उठ रहा है और न सिर्फ महाराजगंज में, राजी चौराहे और कई कई और जगहों पर इसी तरह की हिंसा की गई है। कल की जो घटना थी वो मैं कह सकता हूँ कि वो स्पॉन्टेनियस थी, विवाद शुरू हुआ और विवाद की वजह से हुई। लेकिन आज की जो हिंसा है, इस हिंसा ने एक बहुत प्लान तरीके से भीड़ इकट्ठी हुई है और इस भीड़ ने जिस तरह से आगजनी की है, इस भीड़ ने जिस तरह से हिंसा फैलाई है, जिस तरह से लाठी डंडे चलाए हैं, ये निश्चित तौर पे पुलिस को चुनौती थी। और इसके बाद जब पुलिस फोर्सेस कई थानों की बुलाई गई, पीएसी लगाई गई, ज़िले के जो तमाम बड़े अधिकारी हैं वो मौके पर पहुंचे, पुलिस आगे बढ़ी और ये जो लोग बैठे हुए थे ये भागने लगे। तो इस वक्त अघोषित कर्फ्यू और इस अघोषित कर्फ्यू में तमाम जो बड़े अधिकारी हैं उन्होंने कहा अब जो दिखेगा उसे पुलिस उठाएगी। और इसके बाद से लोग अपने घरों के बाहर कैसे खड़े हैं, तस्वीरें देखें, खेतों के बाहर आगे चल रहे हैं जहां पर पुलिस इस वक्त है वहां क्योंकि धुआं उठ रहा है। ये लड़का देखिए हाथों में अभी भी डंडा लिया है, साहस देखिए इन लोगों का, ये हाथों में अभी भी डंडा लेकर के रोड पे खड़े हैं, जबकि सामने और पीछे दोनों तरफ पुलिस है। बावजूद उसके ये लोग इस वक्त डंडे लेकर के पुलिस को, अब बड़ी संख्या में पुलिस है, बावजूद उसके ये उनको चुनौती दे रहे हैं। ये ये भीड़ है, ये वो हिंसा है। देखिए ये जो भीड़ है ना, इसकी ताकत ही भीड़ होना है और जब ये भीड़ ख़त्म हो जाएगी और लोग अकेले पड़ेंगे तभी ये दंगा शांत होगा। और इसीलिए पुलिस ने ये स्ट्रेटजी अपनाई। और अब देखिए तमाम जो पुलिस की गाड़ियाँ इधर उधर गई थी लोगों को पकड़ने, यहाँ मुझे दिख रहा है कुछ पीएसी के जवान बसेज में बैठे हैं, संभवतः आगे बढ़ने का प्लान है। लेकिन यहाँ जो धुआं उठ रहा था ज़रा उसकी भी तस्वीरें दिखाते हैं, क्योंकि ये इलाका तो अछूता था उस हिंसा से, लेकिन अब यहाँ पर भी धुआं दिखाई दे रहा था। तो ये पुलिस पीएसी के जवान हैं। स्ट्रैटेजी ये कि पहले जो शक्ति है उपद्रवियों की वो भीड़ है, और भीड़ जब हट जाएगी तो ये शक्ति खत्म होगी और तभी ये हिंसा खत्म होगी। और इसी स्ट्रैटेजी के साथ यहाँ पर जो पुलिस है उसने लोगों को हटाया, तितर बितर किया और उसके बाद अब हमें यहाँ पर तमाम पुलिसकर्मी जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं। पुलिस की गाड़ियाँ मौजूद हैं, पुलिस के बड़े अधिकारी मौजूद हैं और यहाँ पर ये शायद थाना है या चौकी है, थाना हरदी है। यहाँ पर कुछ लोगों को संभवतः डिटेन किया है क्योंकि थाने के अंदर भीड़ भाड़ है, तो कुछ लोगों को पुलिस ने पकड़ के यहाँ रखा और पुलिस लगातार आगे बढ़ी जा रही है। यह महाराजगंज है और न सिर्फ महाराजगंज में बल्कि महाराजगंज के बगल में राजी चौराहा हो या फिर महसी, सब जगहों पर इसी तरह से हालात अनियंत्रित हो रहे थे। Bahraich में जब हिंसा हुई तो हिंसा वाले महाराजगंज में पहुंचने वाला सबसे पहला चैनल था NDTV.